Hello friends, welcome to my channel lawbites 906। आज की इस वीडियो में हम company law का एक केस लॉ डिस्कस करेंगे, Cotman v. Brougham। ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के रिगार्डिंग है। देखो, कंपनी के जो कॉन्स्टिट्यूशंस जिसको हम बोलते हैं, जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो दो होते हैं, memorandum of association and article of association. Memorandum of association के अंदर लिखा होता है कि जो कंपनी फॉर्म की गई है उसके क्या ऑब्जेक्ट हैं, मतलब किस लिए वो कंपनी, क्या बिजनेस करने के लिए वो कंपनी इनकॉर्पोरेट की गई है। और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर लिखा जाता है कि क्या-क्या पावर्स हैं कंपनी के डायरेक्टर्स के पास, कौन डायरेक्टर्स होंगे, ये सब चीज़ें आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर होती हैं। अब एक एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करते हैं कि डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रावायर होता क्या है। सपोज करो एक कंपनी है जिसका काम है सिर्फ और सिर्फ पेन बनाने का। उस कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर लिखा गया है कि ये कंपनी जो है वो पेन बनाएगी, मैन्युफैक्चर ऑफ पेन्स एंड उनका सेल करेगी। आप उस कंपनी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हो कि मेरे को पेंसिल चाहिए, और वो कंपनी आपको के साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है कि हम आपको पेंसिल एक हज़ार पेंसिल आपको बना करके देंगे। बाद में आपने कुछ पैसे दे दिए उनको बनाने के लिए, बाद में वो कंपनी मुकर जाती है अपनी बात से, कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म नहीं करती है। आप कोर्ट में जाते हो और कोर्ट से पूछ कहते हो कि आपको रिलीफ ग्रांट की जाए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की, कि वो अपना जो पार्ट है कॉन्ट्रैक्ट का वो फुलफिल करे। कोर्ट इस केस में क्या करेगा, उस कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को ऑब्जर्व करेगा कि क्या उसके अंदर ये चीज़ें लिखी हैं कि वो पेंसिल बना सकती है और बेच सकती है। अगर तो वो पाती है कि कोर्ट अगर पाता है कि पेंसिल बना के बेच सकती है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है, तो, तो आपका जो परफॉर्मेंस है कॉन्ट्रैक्ट का वो हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा, वो अल्ट्रा वायर हो जाएगा। अल्ट्रा वायर का मतलब है बियॉन्ड द कैपेसिटी, कंपनी की कैपेसिटी से वो बाहर की चीज़ है। अब आपको लगेगा कि इसमें जो दूसरा पर्सन है जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया उसकी क्या गलती है। तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो होता है उसका कंस्ट्रक्टिव नोटिस माना जाता है। एक होता है कि सामने वाले को पता है, उसको एक्सप्रेस नोटिस है, सामने वाले को उस चीज़ के बारे में पता है। एक कोर्ट ये चाहता है कि आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, वो होता है कंस्ट्रक्टिव नोटिस। और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है, और कोर्ट ये बिलीव करता है कि आप किसी भी कंपनी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो आप उसके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को पढ़ोगे और जो कंपनी जिस चीज़ के लिए बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ वही कॉन्ट्रैक्ट करोगे। अगर आप ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो जो उसकी कैपेसिटी के बियॉन्ड है, कंपनी जिस पे काम नहीं कर सकती है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, नल एंड वॉइड होगा, अल्ट्रा वायर होगा।
अब इस केस के ना फैक्ट्स को देखते हैं। इसमें एक कंपनी होती है Escobedo rubber and tobacco estate limited company, जो 1910 के अंदर इनकॉर्पोरेट की जाती है। उस टाइम पे कंपनीज एक्ट 1908 होता है। बेसिकली ये बाहर का केस है, तो वहाँ पे 1908 का एक कंपनीज एक्ट था, उसमें इसको इनकॉर्पोरेट किया जाता है। अब ये कंपनी क्या करती है, एंग्लो क्यूबन कंपनी जो है उसके शेयर्स को खरीद लेती है। सत्रह हज़ार दो सौ शेयर्स खरीद लिए उसने। जब एंग्लो क्यूबन कंपनी का लिक्विडेशन होता है तो ये पाया जाता है कि अनपेड जो अमाउंट थी शेयर्स के ऊपर, एस्क्यूबो कंपनी ने चौदह हज़ार कुछ यूरो देने थे, अनपेड अमाउंट थी। और जो मेंबर्स की लाइबिलिटी होती है, कोई भी जो शेयर होल्डर होता है उसकी जो लाइबिलिटी क्या होती है, ऐसा नहीं कि आप उसकी अगर कंपनी का लिक्विडेशन हो रहा है तो घर ज़मीन जायदाद सब कुछ बेच दोगे, ऐसा नहीं होता है। लिमिटेड लाइबिलिटी होती है और वो उस एक्सटेंट तक ही आप उसको लाइबल कर सकते हो जितनी या तो उसने गारंटी ले रखी हो कि मैं इतनी कुछ होती ना सिक्योर्ड बाय गारंटी, कुछ कंपनी होती सिक्योर्ड बाय गारंटी और कुछ होती है शेयर से। जो अनपेड अमाउंट है शेयर्स की, सपोज करो दस रुपये का एक शेयर था, उसमें से मैंने पाँच रुपये तो पहले पे कर दिए शेयर खरीदने के लिए, पाँच रुपये बच गए, तो ये अनपेड अमाउंट होगी। और अगर जब कंपनी का लिक्विडेशन होगा तो पाँच रुपये से ज़्यादा आप मेरे से क्लेम नहीं कर सकते हो। तो एंग्लो क्यूबन कंपनी का लिक्विडेशन होता है, लिक्विडेटर्स जो होते हैं वो डिमांड करते हैं चौदह हज़ार समथिंग यूरो की। इस पे क्या करती है ये कंपनी जो है, एस्क्यूबो कंपनी जो है वो एप्लीकेशन फाइल करती है। An application was made to strike out the name of the Escobedo company from the list of contributories on the ground that whole transaction was ultra vires. देखो इस पे जो है एंग्लो क्यूबन कंपनी जो है उसके ऊपर बहुत सारी और कंपनियों ने भी इसके शेयर खरीद रखे होंगे और भी बहुत सारे शेयर होल्डर्स होंगे। तो एक लिस्ट बनाई गई कि कौन-कौन कॉन्ट्रीब्यूटरी है, मतलब किस किस का कंट्रीब्यूशन बनता है लिक्विडेशन के बाद किस किस को पैसे देने पड़ेंगे। तो उसमें से इन इनका नाम भी था, एस्क्यूबो कंपनी का नाम भी था। तो एस्क्यूबो कंपनी ने एप्लीकेशन लगाई कि मेरा नाम इसमें से हटा दो। क्यों हटा दो? क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट हमारा हुआ था, जो शेयर्स हमने खरीदे थे, वो कॉन्ट्रैक्ट, वो ट्रांजैक्शन खुद में ही अल्ट्रा वायर है, बियॉन्ड कैपेसिटी थी, हमारी कंपनी ऐसा कुछ कर ही नहीं सकती थी। वो ऐसा क्यों बोल रहे थे कि हमारी कंपनी ऐसा कुछ नहीं कर सकती थी? तो उसके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को एक बार हम देखते हैं। देखो इस कंपनी को Escobedo rubber and tobacco state limited company को 1910 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। उस टाइम पे 1908 का जो कंपनीज एक्ट था वो लागू होता था, उसके सेक्शन 3 में इसको इनकॉर्पोरेट किया गया था। अब जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है कंपनी का, उसकी क्लोज 3 के अंदर 30 सब क्लोज थी, 30 सब क्लोज थी, जिसमें से कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो मैं हाईलाइट करूँगा यहाँ पे। उसमें एक थी clause 8, clause 12 and clause 30।
यहाँ से हम थोड़ा थोड़ा सा एक रेफरेंस देखेंगे, आपको हर चीज़ याद रखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। फैक्ट जो होते हैं केस के वो सिर्फ समझने के लिए क्लैरिटी आ जाए, कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपके दिमाग में आ जाए, इसलिए होते हैं। पेपर में सिर्फ और सिर्फ दो तीन लाइन का रेशियो आपने लिखना है, वो मैं बताऊंगा कि कैसे लिखना उसमें से। क्लोज एट में क्या लिखा है, टू कंपनी क्या कर सकती है, टू प्रमोट, प्रमोट कर सकती है form issue and be interested in any company और companies either in the Great Britain, Britain मतलब वर्ल्ड के अलग अलग पार्ट में जा करके वो क्या कर सकती है कंपनी, दूसरी कंपनी को प्रमोट कर सकती है। Acquire, hold, transfer, sell, surrender और otherwise dispose of and deal in the share, stocks, bond, obligation, debenture, ये बहुत सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई हैं। आप इसको अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक आप ओवरव्यू देख लो कि इसके क्लोज में लिखा क्या था। ट्वेल्व में लिखा है to buy or otherwise acquire in any way, hold, sell, deal with और in stock, share, security, obligation, ये सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई हैं। अब क्लोज थर्टी, सब क्लोज थर्टी, देखो हम पढ़ रहे हैं clause three, clause memorandum of association, जो कंपनी का मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन था उसकी क्लोज थ्री की सब क्लोज थर्टी, थर्टी क्लोज थी उसके अंदर। सब क्लोज थर्टी में क्या लिखा है, none of such sub clause और the object therein specified और the powers thereby conferred shall be deemed subsidiary और एंसिलरी। मतलब जो ये तीस सब क्लोज लिखी हुई है ना, इसका एक दूसरी सब क्लोज से कोई लेना देना नहीं है, कोई किसी की सब्सिडरी नहीं है, वो सब्सटैंटिव है, अपने आप में कंप्लीट है वो सारी की सारी। तो आप इसको पढ़ के आपको लगा होगा, अगर आपने पॉज करके वीडियो पढ़ा होगा तो, कि कंपनी का एक वाइड ज्यूरिसडिक्शन आ जाता है, बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बहुत सारे ऑलमोस्ट सारे ही वो बिजनेस कर सकती है कंपनी, ऐसा इसका मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन था। ये तो हमने बस दो तीन क्लोज ही सब क्लोज देखी हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें थी जो अभी हमारे, अ, केस के लिए रेलिवेंट नहीं है। मतलब उसमें ऐसी सब चीज़ें लिखी हुई थी कि ऑलमोस्ट सारे के सारे बिजनेस वो कंपनी कर सकती थी। अब इसमें लीगल इशू क्या राइज होता है, the question is whether it was intra vires of the Escubo rubber company to enter into the transaction which has been which has ended in company name being out upon the B list of contributories, कि क्या वो जो ट्रांजैक्शन थी वो इंट्रावायर थी या फिर अल्ट्रावायर थी, ये इशू यहाँ पे अराइज होता है। अब कोर्ट ने इस केस में क्या ऑब्जर्वेशन दिया, मेन अगर हम देखें इसमें तो कोर्ट को दो चीज़ें डिसाइड करनी थी। एक तो मेमोरेंडम ऑफ जो एसोसिएशन है जिसमें ऐसा लिखा गया कि ऑलमोस्ट सारे ही वो बिजनेस कर सकती है, क्या ऐसा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कोई भी कंपनी बना सकती है? एक चीज़ तो ये। दूसरा ये, जो ट्रांजैक्शन हुई है वो क्या मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जो कंपनी का ऑब्जेक्ट है, जो कंपनी की पावर्स हैं, उसके अंदर आता है या नहीं आता है। अगर वो उसके अंदर आ जाएगा तो इंट्रावायर हो जाएगा, अगर वो बाहर होगा, बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ होगा कंपनी की, तो वो अल्ट्रा वायर हो जाएगा। अब पहले वाले चीज़ को देखें, देखते हैं कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है क्या कंपनी ने सही से बनाया था, क्या कोर्ट उसके ऊपर कोई एक्शन ले सकता है या नहीं। तो जब सेक्शन 17 हम उस एक्ट का पढ़ेंगे 1908 के, कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि जब सेक्शन 17 हम पढ़ते हैं तो उसमें ऐसा लिखा गया है कि रजिस्ट्रार के पास ये पावर है कि वो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है उसको इनकॉर्पोरेट करेगा कंपनी का, और वो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है एक बार इनकॉर्पोरेट हो गया तो वो कंक्लूसिव एविडेंस माना जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि conclusive shall be the conclusive evidence. इसका मतलब क्या है, एक बार वो रजिस्ट्रार ने बना दिया, इनकॉर्पोरेट हो गया तो हो गया, उसके बाद कोर्ट में एज इट इज उसको एक प्रूफ की तरह रखा जा सकता है, उसको बाद में प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, कंक्लूसिव प्रूफ है वो। लेकिन कोर्ट ने इसमें यह भी ऑब्जर्व किया कि अगर सपोज करो एक्स एक कंपनी है, वो अपना मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन लेके रजिस्ट्रार के पास जाती है, रजिस्ट्रार उसको मना कर देता है, डिनाई कर देता है कि आपका जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो in accordance with this company act नहीं है और इसलिए आपका कंपनी इनकॉर्पोरेट नहीं की जाएगी, तो इस कंपनी के पास क्या राइट है, एक्स कंपनी के पास, ये जाएगा कोर्ट के पास, कोर्ट से एक रिट इशू करवाएगा मैंडामस की, ठीक है, कि आप रजिस्ट्रार जो है कंपनी का उसको ये ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए बोलिए कि जो एम ओ ए है उसको आप रजिस्टर कर लें, कंपनी जो है उसको इनकॉर्पोरेट कर लें। तो यहाँ पे हम बहस कर सकते हैं कोर्ट में कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो क्या एज पर द लॉ है या नहीं है। लेकिन इस प्रेजेंट केस में कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि इस प्रेजेंट केस में क्योंकि वो पहले से ही रजिस्टर हो चुका है तो अभी उस चीज़ के ऊपर बहस नहीं की जाती जा सकती है, क्योंकि वो लीगल इशू है ही नहीं, वो पहले से ही कंक्लूसिव प्रूफ है। हाँ, लेकिन अगर उसको मैंडामस शुरुआत में ही अगर रजिस्ट्रार डिनाई कर देता और बाद में अगर उस पर केस होता तो उस पर बहस की जा सकती थी, तो कोर्ट उसको डिसाइड कर सकता था। इस मैटर पे कोर्ट कुछ भी अपना डिसीजन नहीं दे सकता है।
So court held that as the registrar had accepted the memorandum of association of the company and granted a certificate of incorporation, the validity of the memorandum could not be challenged and its memorandum must be construed as it stood. और मेमोरेंडम को ऐसे ही देखा जाएगा जैसे वो है, उसमें कोई छेड़खानी नहीं की जा सकती, ना ही उसको हम अल्ट्रा वायर मतलब ना ही उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकते हैं कि वो कंपनी एक्ट के अकॉर्डिंग नहीं है। ये पहले से ही before registering a memorandum of association, registrar ought to consider whether the requirements of the Company Act have been complied with and to refuse registration if he conceives that they have not. और रजिस्ट्रार पहले से ही ये चीज़ देखनी चाहिए थी रजिस्ट्रार को कि क्या जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो in accordance with the law है या नहीं है। The memorandum must delimit delimit and identify the field of industries within which the corporate activities to be confined. और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर ये चीज़ क्लियरली लिखी होनी चाहिए कि क्या उसकी लिमिट्स हैं, क्या उसकी कंपनी की क्या आइडेंटिटी है, कहाँ पे कंपनी काम करेगी, किस फील्ड में वो कंपनी काम करेगी, ये सब चीज़ें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखी होनी चाहिए और इस चीज़ का ध्यान रजिस्ट्रार को पहले ही रखना चाहिए। And court further state that it may well be that the memorandum of association in the present case is not framed on the line of contemplated by the Companies Act. Court ने माना कि हम मानते हैं कि वो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो एज पर द लॉ नहीं है, लेकिन इस पॉइंट पे, इस केस में यहाँ पे उसको आर्ग्यू नहीं किया जा सकता। आर्ग्यू कब किया जा सकता था? अगर रजिस्ट्रार रिफ्यूज कर देता एक्सेप्ट करने के लिए, तब मैंडेमस अगर लगती, रिट के लिए एप्लीकेशन लगता, तो उस टाइम पे वहाँ पे इसको आर्ग्यू किया जा सकता था। And court further state that the statement of a company's object in its memorandum of association is intended to serve the dual purpose. जो कोर्ट ने क्या कहा है, जो स्टेटमेंट्स हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखते हैं ना, उसके दो पर्पज होते हैं। पहला क्या, it gives protection to the subscriber. जो कंपनी के सब्सक्राइबर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, मेंबर्स हैं, और भी जो पैसा इन्वेस्ट करते हैं कंपनी के अंदर, उसको ये एक प्रोटेक्शन देते हैं कि उनको, उनका जो पैसा है वो कहाँ जा रहा है। सपोज करो मैं एक शेयर, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ और मेरे को लगता है कि आगे ग्रीन एनर्जी का बहुत अच्छा स्कोप है और कोई ऐसी कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करती है ई कार्स, ऐसी कार बनाती है जो बिजली से चलती हैं, इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, ऐसी कार बनाती है। और मुझे लगता है कि इन फ्यूचर इसमें अच्छा स्कोप है। मैंने उसमें पैसे इन्वेस्ट किए। अब पता चल रहा है वो मेरे पैसे और भी बहुत सारे जो शेयर होल्डर्स हैं उनके पैसे जो उन्होंने लगाए हैं उसको इन्वेस्ट कर रही है ऐसे जगह जहाँ पे कोई लेना देना ही नहीं है इलेक्ट्रिक कार्स का। कोई ऐसी कार्स मैन्युफैक्चर कर रही है जो डीजल से चलती हो, पेट्रोल से चलती हो या सीएनजी से चलती हो। तो यहाँ पे मेरे जो शेयर्स की वैल्यू है वो इंक्रीज ही नहीं होने के चांस मेरे को लगते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, पहली चीज़ तो प्रोटेक्शन देती है सब्सक्राइबर्स को कि उनके पैसे कहाँ जाएँगे, कंपनी उसको कहाँ पे इन्वेस्ट करेगी। सेकंड क्या है, it gives protection to the person who deal with the company. Company के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म करती है उसको भी एक तरीके से प्रोटेक्शन देती है ये। कैसे, मैं किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ, मेरे को मंगवाने हैं पेन, और वो सिर्फ पेंसिल बनवाने की काम, काम कर सकती है, कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा है सिर्फ वो पेंसिल बनाएगी और बेचेगी, और मैं उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ पेन बनाने का, तो ये पहले से ही अल्ट्रा वायर हो जाएगा, नल एंड वॉइड हो जाएगा। तो एक अगर जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जो स्टेटमेंट लिखी है वो मेरे को भी प्रोटेक्शन दे रही है जो कंपनी के साथ एंगेज होता है। और कोर्ट ने ये कहा कि जितना नैरो ऑब्जेक्ट होगा, the narrower the object expressing in the memorandum of association, less is the subscribers risk. जितना नैरो होगा, स्पेसिफिक होगा कि उसने लिख दिया सिर्फ और सिर्फ पेंसिल बनाएगी हमारी कंपनी, ये सब्सक्राइबर को बेनिफिट होगा। सब्सक्राइबर मतलब जो कंपनी ओनर है, मेंबर्स हैं, शेयर होल्डर्स हैं, उनको बेनिफिट होगा। कैसे बेनिफिट होगा? वैसे ही जैसे मैंने सपोज करो उस कंपनी के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया पेन बनवाने का, मैंने इग्नोरेंस शो की अपनी, मैंने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को पढ़ा ही नहीं और उससे पेन बनाने का एग्रीमेंट कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, वो बाद में अल्ट्रा वायर हो जाएगा। तो एक सब्सक्राइबर्स जो हैं जो कंपनी के, उसको बेनिफिट होता है जितना स्पेसिफिक अगर मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होगा और जितना ब्रॉड होगा। सपोज करो एक कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा है कि वो स्टेशनरी के जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो सारे के सारे बनाएगी और बेचेगी, और कोई इंसान पेंसिल बनवाने का या पेन बनाने का, इरेजर, कुछ भी कॉन्ट्रैक्ट अगर उसको देता है, तो जो इंसान एंगेज हो रहा है कंपनी के साथ में उसको इसका बेनिफिट मिलता है, ना कि कंपनी को। आई होप आपको ये चीज़ें ज़रूर समझ में आई होगी। और इस केस में फिर कोर्ट ने क्या डिसीजन दिया अपना, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की आर्टिकल्स जो क्लोज हैं, सब क्लोज हैं थर्टी, वो हमने देखी, उसमें साफ-साफ क्लियरली लिखा हुआ है कि शेयर होल्डर, शेयर्स मार्केट में, स्टॉक में, डिबेंचर्स में, इन चीज़ों में कंपनी क्या कर सकती है, इन्वेस्ट कर सकती है। और कंपनी ने क्या किया था, शेयर्स मार्केट में ही शेयर ही खरीदे थे, सत्रह हज़ार दो सौ कुछ शेयर खरीदे थे।
एंग्लो क्यूबन ऑयल कंपनी के, और बाद में जो अनपेड अमाउंट थी उस हद तक ही उनकी लाइबिलिटी बनती थी और वही सब वो क्लेम कर रहे थे। तो कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि जो थर्टी सब क्लोज हैं उनमें उनको नहीं लगता कि कहीं भी ये अल्ट्रा वायर है और beyond the capacity of company है, तो उनकी जो अपील है वो डिसमिस कर दी और कॉस्ट भी लगाई उनके ऊपर। आई होप आपको ये केस लॉ ज़रूर समझ में आया होगा और इसकी पीडीएफ के लिए आप मेरे telegram channel से इसको डाउनलोड कर सकते हो। telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Also you can search my Telegram channel lawbites nine zero six, and if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to it and share it with your friends also. Thank you so much.